हाई गाईज वेल्कम बैक टो माई चानल मैं हुल सुगमा और मेरी चानल पर फिर से एक बार आपको स्वागत है तो आज अगेन मैं आप लोगों के साथ एक बहुत अच्छा बिट लॉस फॉर्मूला शेयर करने आई हूं जिनको भी कब्ज की प्रॉब्लम रहती है जिनको भी आपको अच्छा साथ नहीं होता है एवन उसकी वज़े से आप बहुत ज़्यादा आलस पील करते हूं आपको अथरसाइस करने का मन नहीं करता है या फिर आपका जो है खाना आपको खाते हो उसका अच्छा साथ बैलेस आपके बॉड़ी को नहीं मिलता है तो आज मैं आपके साथ एक ऐसी शेयर करोगी जिसके थुरू आपकी तेर्ट बहुत अच्छा से क्रीन होगा कब्ज की प्रॉब्लम नहीं होगी इवन पुरानी से पुरानी कब्जी जो है जिसी क्रोनिक बोलते है वो भी आपकी ठीक हो आपके बॉड़ी को मिलेगा जिसे बॉड़ी के अंदर के जितने टॉक्सिंस हैं वो निकलेगे सबसे बड़ी बात है कि सिफ तीर दिन आपको इसे करना है और उसके बात देखिए कि क्या गमाल होने वाला आपके बॉड़ी में इसकिन बहुत आपकी ग्लो करेगी अपकान है और निकलेगी कब जी निकलेगी जितने भी गंदगी जमागे पेट की यानि बॉड़ी की जितनी भी ढून धून के गंदगी को निकालेगा आतों में जो भी गंदगी को क्लीन करेगा तो टाइम को बेस नहीं करते हैं और वीडियो के तरह पढ़ते हैं लगिन पहले जिन लोगों ने भी चानल को भी तक सब्सक्राइब नहीं किया है फटा फट से सब्सक्राइब कर लीजे और जलने से उस छोटी सी घंटे को में दबाना बिलकुल बद भूलिएगा क्योंकि इस से गया आपको पास नहीं पूसता है तो उसे ही जरूब दबाईएगा त अब यह है कि ठंडा पानी रहों हो रूम टम्प्रेचर को पानी है वह आपको लेना है साथ में लेना है आपको एक पूरा नीम्बू जिसके बीच सप्रेट करके आपको उसका रज इसमें डाल देना है जिसके बाद आपको लेना है इसम घोल आप में देखा होगा कीटो डाइट में भी जब रोटिया मनती है या फिर कीटो रोटी या फिर कीटो पराठा या कुछ भी तो उसमें इसम खोल डालते हैं बिकॉस यह फाइबर का बहुत अच्छा स्रोथ है और कीटो डाइट में हमें फाइबर बहुत ज़्यादा जरूरी होता है अपने फैट बंड के पॉसस है तो आपने इसमें देखा होगा सारी डाइट में इसमें यह डाला जाता है तो अगर आप ड्रिंक के उसमें पीएं अपिए अठीन इसमें पींड नहीं आप तो आपा व mister वाला ने के अठीन नहीं पीना है तो अपनेजमिया स्रोगित के ज़ता है और अच्छा कले कींदा का इसमेड लिए मत पीना और नहीं और तकान पूरी तरह से सिर्पना रात घ्रेना पीनाैं और अपक्तीन नहीं कर तो एक बार ट्राइ करिये तीन तीन तक और उसके बाद देखिए कि आपका बेट कितना तेजी से कम होता है आप फ्लेश आउट कि थू अपना वजन कितना ज्यादा कम करते हो ससका सा पॉर्मूला है बहुत इकटि पॉर्मूला है फुल ऑफ नेचुरल तरीके से यह है क्यों जो रिसम होलोता है यह डिरेक्ट पेड की ही एक वह चीज है तो आप इसे नेचुरल इंग्रीडियेंट भी बहु सकते हैं जिसके थू आप देखिए गा कि क्या मैजिक होने म हम दूब टूब बहुते हैं जिसके जिसके अटबड़ी से यह जिसके तूब बहुते हैं जिसके भी एक कि करा वचो अग्याओ कि प्रेंट यह जिस्के सूब्सेट जो अजिसके पूने से ँए! झाल झाल